हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. आज का हमारा टॉपिक रहेगा क्या है लाइब्रेरी, क्या है सेल्फ स्टडी सेंटर। तो आइए डिस्कस करते हैं लाइब्रेरी क्या है और कैसे ये हमारे लिए बेनिफिशियल है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं लाइब्रेरी होती क्या है। तो लाइब्रेरी में आपको एक इस टाइप से आपका एक कैबिन अलॉट किया जाता है जहां पर आप अपनी पढ़ाई बेहतर तरीके से कर पाएं। यहां पर आपको वाईफाई सर्विस, आपके मोबाइल को चार्ज करने के लिए आपको चार्जिंग सॉकेट, लैपटॉप चार्ज करना हो तो लैपटॉप को चार्ज करने के लिए चार्जिंग सॉकेट दिया जाता है। अब हम ये समझें कि हमें मोबाइल की क्या रिक्वायरमेंट होती है लाइब्रेरी में, तो आप सभी को पता है 2019 में कोविड के बाद से ऑनलाइन स्टडी ने अपनी एक बेहतरीन भूमिका निभाई है और ऑनलाइन पढ़ाई के लिए आपको मोबाइल या लैपटॉप की रिक्वायरमेंट होती है। आप किसी भी अपने बेहतरीन टीचर से कभी भी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पढ़ सकते हैं। तो ऑनलाइन की अपनी भूमिका बेहतरीन रही है जहां पर आप पढ़ सकते हैं। तो उसी ऑनलाइन टीचिंग को और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को बेहतर तरीके से समझने के लिए, उस कंटेंट को बेहतर समझने के लिए हमें लाइब्रेरी की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, आगे देखते हैं। तो इस टाइप से आपको लाइब्रेरी में बैठना होता है जहां पर आप ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पढ़ाई कर सकते हैं। अब हम ये समझ लेते हैं कि क्या लाइब्रेरी हमें ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपके घर के आसपास भी लाइब्रेरी है तो आप ये सोच रहे होंगे कि अगर मैं लाइब्रेरी जा रहा हूं तो क्यों ना अपने घर ही पढ़ूं, क्यों मैं ये खर्च करूं लाइब्रेरी का। तो आइए इस चीज को समझ लेते हैं कि क्यों हमें लाइब्रेरी जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। तो सबसे पहली चीज, अगर आप लाइब्रेरी ज्वाइन करते हैं तो वहां पर आपको हाई स्पीड इंटरनेट मिल जाएगा, जो कि आपके घर पर आप अगर लगवाते हो तो बहुत ही महंगा और कॉस्टली आपको पड़ने वाला है। दूसरा, आपको लाइब्रेरी में कॉम्पिटिटिव माहौल मिलता है। अगर आप घर पे या अपने रूम पर पढ़ रहे हैं तो वो माहौल आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आपका जो रूम है या जो घर है वो आपका कंफर्ट जोन होता है, वहां पर आप मेहनत नहीं कर पाते हो क्योंकि आप कंफर्ट जोन में होते हो। आपको थोड़ी देर भी अगर ऐसा लगा कि मुझे थोड़ा सा आराम करना चाहिए तो उस थोड़ी देर के आराम में आप कितनी देर आराम कर लेते हो ये आपको पता भी नहीं चल पाता है। तो ये एक आपका घाटा होता है घर पे या रूम पे पढ़ाई करने पर। और लाइब्रेरी में अगर आप पढ़ाई करते हैं तो वहां पर आपको क्या होता है, वहां पर आपको इस तरीके से कैबिन अलॉट होता है। अब इस कैबिन में आप सो भी सकते हो तो लिमिटेड टाइम के लिए ही सो सकते हो। आप अपना सर झुका के हेड डाउन करके आप थोड़ी देर सो सकते हो, बाकी आपका कंफर्ट जोन नहीं है, आपको उठना पड़ेगा और पढ़ना पड़ेगा। दूसरा, यहाँ पर एक माहौल जनरेट होता है। कौन सा माहौल? कॉम्पिटिटिव माहौल जनरेट होता है। आपके साइड वाले स्टूडेंट पढ़ रहे होते हैं, आपके साइड में लोग पढ़ रहे हैं, तो आपको उनको देख के आपके अंदर भी एक मोटिवेशन उत्पन्न होता है जिससे आप अपनी पढ़ाई को कर पाते हैं। आपके अंदर कॉम्पिटिशन जागता है जिससे आप चाहते हो कि हम भी बेहतर तरीके से पढ़ाई करें, जो कॉम्पिटिशन आपको रूम पर नहीं मिल पाता है। ठीक है, जब साइड वाला पढ़ रहा है तो आपको नींद कैसे आ जाएगी सर? ठीक है, डेली अपडेट्स मिलती हैं। ठीक है, यहां पर आपको दूसरे जो छात्र आपके साथ लाइब्रेरी में आ रहे हैं उनके थ्रू डेली नए नए अपडेट्स मिलते रहे हैं।
उनका एक्सपीरियंस आपसे पहले जो लाइब्रेरी पढ़ रहे हैं या आपसे पहले उन्होंने कोई एग्जाम्स दी है तो उनका एक्सपीरियंस आपको यहाँ मिल जाता है, जो आपको रूम पर देने नहीं आएगा कोई भी। पीसफुल एनवायरनमेंट होता है, शांत वातावरण होता है, यहाँ पर आपको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करता है। जहाँ आप घर पर अगर पढ़ते हो तो वहाँ पर हो सकता है कोई मेहमान आ गए या घर वालों ने कोई काम लगा दिया तो ये एक डिस्टर्बेंस होता है वहाँ के लिए। और यहाँ पर आपको किसी तरीके से कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता है, केवल और केवल डिस्टर्बेंस आपका मोबाइल होता है। अगर आपने उस पर कंट्रोल कर लिया तो आप अपनी पढ़ाई को बेहतरीन कर सकते हैं। आपको आपके मोबाइल का यूज किस तरीके से करना है ये आपको बेहतर आना चाहिए, तो आप अपने गोल को बहुत ही जल्द अचीव कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर आपको अपडेटेड स्टडी मटेरियल मिलता है। अपडेटेड क्यों? क्योंकि जहाँ आप लाइब्रेरी जा रहे हो वहाँ पर अनगिनत बच्चे आ रहे हैं, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, हजारों बच्चे पढ़ रहे होते हैं। इस केस में क्या होता है कि हर एक बच्चे के पास अपना एक कंटेंट होता है, वो किसी कोचिंग में जा रहा है, कहीं ऑनलाइन पढ़ रहा है, तो वो जो कंटेंट है, वो जो बुक्स है, वो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो सकती है ईजिली, क्योंकि आप उन बच्चों से अपना जो कंटेंट है, जो मटेरियल है, वो एक्सचेंज करके पढ़ने के लिए यूज कर सकते हैं, जो कि आपको रूम पे या घर पे नहीं मिलने वाला है। ठीक है, तो ये एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट है आपके लिए। अब हम बात करते हैं खर्च की, कि क्या हमें लाइब्रेरी में ज़्यादा खर्च लग रहा है या फिर अगर हम रूम पर या हमारे घर पर पढ़ते हैं तो खर्चा ज़्यादा लगेगा। तो आइए समझ लेते हैं। सपोज आपको यहाँ पर लाइब्रेरी में क्या होता है, लाइब्रेरी में आपको रूम पर आप अगर इंटरनेट लगवाते हैं, एक मिनिमम स्पीड वाला इंटरनेट भी लगवाओगे तो पाँच सौ रुपये पर मंथ का आपका खर्च है, पाँच सौ रुपये पर मंथ का आपका खर्च होता है, ठीक है, इंटरनेट का, जो कि लाइब्रेरी में आपको फ्री मिल जाता है, ठीक है, इंटरनेट। तो इंटरनेट का जो खर्चा हो जाता है वो हो जाता है आपका, ठीक है। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं, स्पेलिंग सही है यार, कैसा इंटरनेट, इंटरनेट गलत लिख दिया भाई, ठीक है। तो इंटरनेट का जो आपका खर्चा होता है, छोड़ो इसको, इंटरनेट का जो खर्चा होता है वो आपका पाँच सौ रुपये मिनिमम आपको लगेगा, फिर भी आपको वो स्पीड नहीं मिल पाएगी जो लाइब्रेरी में मिलती है, ठीक है। दूसरा, अगर आप बात करो कंटेंट की, अगर आप मार्केट से बुक्स खरीदते हो तो वो बुक्स आपको बहुत महँगी और कॉस्टली पड़नी है, जो कि लाइब्रेरी में आपको आपके फ्रेंड्स से पढ़ने के लिए मिल सकती है ईजीली, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर कंटेंट की कोई कमी नहीं है। तो जो बुक्स हैं उसका आपका पैसा बच रहा है। रूम पर आपको बुक्स का पैसा लगेगा, मिनिमम मिनिमम आपने हजार रुपए की बुक्स खरीद ली, जो आपको यहाँ पर नहीं लगना है, ठीक है। आपको बेहतरीन एनवायरनमेंट, एसी रूम मिल जाते हैं, है ना, जहाँ पर आपको ठंड में या गर्मी में कोई दिक्कत ना हो पढ़ाई में आपकी, तो यहाँ पर आपके घर पर एसी लगवाओगे तो एसी का जो खर्च होगा वो आप सोच सकते हैं कितना, बिजली बिल ही कितना होगा। यहाँ पर आपको एसी मिल सकता है, वो भी एक मिनिमम कॉस्ट में। आपको कंटेंट मिल सकता है, बुक्स मिल सकती है, ठीक है। दूसरा, आपको इंटरनेट फ्री मिल जाता है, जिसका चार्ज आपका बच जाता है।
तो ये बहुत सारे बेनिफिट हैं। पढ़ाई तो आपकी बेहतर हो ही रही है लाइब्रेरी में, बट आपके बहुत सारे और भी बेनिफिट है। मात्र अगर हम देखें तो कहीं पर सात सौ रुपए या और बेहतर देखें तो हज़ार रुपए पर मंथ में आपको लाइब्रेरी twenty four into seven service मिल जाती है, जहां पर आपको इंटरनेट, पानी की सुविधा, आपको आरओ का पानी मिल जाता है, आपको बुक्स मिल जाता है, एसी रूम मिल जाता है, ये सारी सर्विसेज आपको मिल जाती है। और इन सारी सर्विसेज के थ्रू आप अपने गोल को पाने में आसानी महसूस करेंगे, आप जल्द से जल्द आप गोल को पा पाएंगे, आपको किसी तरीके का कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। तो ये एक बेनिफिट है। तो आपको लाइब्रेरी ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आप खुद डिसाइड करें। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो लोगों ने ज्वाइन की है, दिन दिन भर पढ़ रहे हैं, तो कंपटीशन के माहौल में जब आप आएंगे तो जाहिर सी बात है जिन्होंने दिन भर पढ़ाई की है उनका ही सिलेक्शन होना है। अगर उनका सिलेक्शन ना हो और आपका हो जाए तो ये तो बहुत बड़ी नाइंसाफी हो गई कि आपने पढ़ाई कम की फिर भी आपका सिलेक्शन हुआ, ठीक है। तो ये एक बेनिफिट है। और हम Udaan Digital Udaan एकेडमी की तरफ से आप सभी के लिए लाइब्रेरी आपके क्षेत्र सनावद में लेकर आए हैं और सनावद में आपको लाइब्रेरी की सारी सर्विसेज आपको अवेलेबल हो जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, nine one three one zero इक्यानवे तीन सौ दस सत्तर एक सौ सतहत्तर seven zero one double seven, ठीक है। तो इस नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और इंक्वायरी ले सकते हैं, आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक कि क्यों हमें लाइब्रेरी ज्वाइन करना चाहिए और क्यों नहीं करना चाहिए। Thank you, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।